हेलो फ्रेंड्स, विल्कम टू माई चानल मिस्टू जिके इस वीडियो में हम लोग लाल पांडा से जुड़े कुछ रोचक जानकरी के बारे में जानेंगे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं लाल पांडा को भालू के परिवार का सदे सम्माना जाता है लेकिन भालू की तरह हिंसक नहीं होते हैं लाल पांडा पूर्वी हिमालाई और दक्षिन पस्चिम चीन में पाए जाने वाले एक छोटा सा इस्थानपाई जीव है लाल पांडा एक साकाहरी जीव है जो अपने भोजन में हल, फूल खाता है लेकिन ये मुख रूप से बांस की तहनिया और पतियों को भी खाता है लाल पांडा अपना जादातर समय पेडों पर विताते हैं और पेडों पर सोना पसंद करते हैं लाल पांडा का जीवनकाल लगभग 15 बर्ष का होता है लाल पांडा जमीन पर बहुत धीमी गति से चलते हैं लाल पांडा का वजन करीब 4-7 किलो होता है ये लगभग 2-5 फिट लंबे होते हैं लाल पांडा जादातर समय सांत रहते हैं माधा और नर लाल पांडा देखने में एक जैसे होते हैं लालपंडा जादा तर समय अकेले में रहना पसंद करते हैं सिर्फ परजदन के मौसम में ही जोड़े में पाये जाते हैं लालपंडा सुरुवाती बसंद में सम्भोग करते हैं और गर्मियों में मादा लालपंडा 3-4 बच्चे को जर्म देती हैं करीब 2 साल तक बच्चे मादा लालपंडा की देखरेख में रहते हैं लालपंडा को एक लुप्त प्राई परजाती के रूप में बर्गी करित किया गया है हर साल सितंबर महने के तिसरे सनीवार को अंतरास्टियो लालपंडा दिवस के रूप में मनाया जाता है इसे पहली बार 2020 में मनाय गया था इसका मुख्यु देश्चो बिलुप्त होने के कागार पर खड़े लाल पांडा के संगरक्षन के पती लोगों को जागरू कराना है ये जानकर ये आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो को सेर कीजिए लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यो